मेरा नाम है सौरब और आप देख रहे हैं इस प्रीचल इंदुस्तानी यह हमारी आजम फर्स्ट फीडियो बनाने आए हैं कालका जी मंदिर जो की स्थित है हिंदुस्तान की राजवाणनी डिल्ली कालका जी में आज हम आपको लेके चलेंगे और वहन्य बास्ट म्धिर के दर्शन कर वाइंगे हमारे उदेश से हैं जो व्यक्टि अपने घर के नहीं आ पाता आज हम उनको घर बैठे बैठे माता रानी और बैरो बाबा के दर्शन करवा है और कोशिश करेंगे कि यहाँ पर जितने नीडी बंदे हैं जरूरत बंदे हैं उनको भी कुछ अपने पास से दे सके और हम कोशिश करेंगे यहाँ के पंडित जी से या फिर शोप कीपर से बात करने की और थोड़ी हमार को इन्फोमेशन मिल पाए जानकारी मिल पाए इस मंदिर के बारे में और आप आप लोगों तक पहुच पाए तो चलिए शुरू करते हैं जैम आता दी दोस्तो हम गोविनपूरी की तरफ से कालकाजी मंदिर जा रहे हैं आप यहाँ मेट्रो स्टेशन बस या प्राइवेट विकल से आ सकते हैं यहाँ का नजदी की मेट्रो स्टेशन कालकाजी मंदिर मेट्रो स्टेशन है जो की violet line पर इस्तित है अगर आप अपने private vehicle पर आते हैं तो यहाँ parking की भी सेवा उपलब्द है अब हम आपको मंदिर से जुड़ी कुछ जरूरी बाते बताते हैं कालकाजी मंदिर एक लोक प्रिय और अत्यदिक समानित मंदिर है एक इलाका जिसका अपना नाम मंदिर से लिया है प्रसिद लोटस टेंपल, नेरू प्लेस मार्केट और इसकोन मंदिर से नजदीक है यह मंदिर कालकाजी देवी, देवी शक्ती या दुरुगा के अफ्तारों में से एक को समर्पित है कालकाजी मंदिर के इस्थल पर प्रकट हुई थी, मा भगवती और महाकाली मानने था है कि इसी जगे पर आदिशक्ती माता भगवती, माहाकाली के रूप में प्रकट हुई और असुरों का संगार किया मोजुदा मंदिर बाबा बालक नाज ने इस्थापित किया था मानने था है कि ग्रहन के दिन जब सभी मंदिर बंध होते हैं, माता काली का यह मंदिर खुला होता है समाने दिनों में इस मंदिर में वेदो, पुराणों और तंत्र विदी के साथ पूजा होती है नवरात्री में इस मंदिर में मेला लगता है इस मंदिर में अखंड जोती प्रज्वलित रहती है मानने था है कि नवरात्री में लगने वाले मेले में माता अश्टमी और नवमी के दिन मेले में स्वैम आती है ये भवन के अंदर कालका माई के दर्शन है मंदिर में फोटो या वीडियो बनाना वर्जित है इसी कारण हमने मंदिर के नियमों का पालन करते हुए अंदर की वीडियो नहीं बनाई दोस्तों हम आज शोप की पर से बात कर रहे हैं कालका जी मंदिर के कियानाम आपका साथ राईइन्द ररगरवाल राजइंदर जी बताए कि कोरोना के बाद से यहां पे कितनी भीड एक क्रोना से पहले कितनी रहती ती करोना से पहले तो काफि रहती है और करोना के बाद में भाध फरकपड़ाया तो लोग यहां पर guidance follow कर रहे हैं, mask वगयरा लगा रहे हैं, sanitizer यूज कर रहे हैं, तो अभी आपकी दुकान का यह समान बिक रहे हैं, यह अंदर चड़ाया जा रहा है, नहीं भी चड़ाया जा रहा है, नहीं भी चड़ाया दोनों बाते, फूल वगयरा चड़ा सकते हैं, तो दन्यावाद आपका हमसे बात करी, थैंक यू, हम कालकजी मंदिर में पंडे जी से बात करेंगे, जो बैक साइड सा अगर हम मंदिर में आते हैं, तो पीछे एक छोटा सा मंदिर आता है, तो पंडे जी से बात करेंगे, पंडे जी अपका नाम? तुलसी बाबाजी, तुलस पापा करके छोड़ के चला गया, यह मंदीर जब इतियास में जो कुरुपांडब का जुद्ध हुआ, उस टाइम का अर्जुन को सपनों देखाया था, महा उस तम जंगल था, उस महा को सपनों देगा है, तुम महा चला जा, मैं वहा तुम पकित हो के शक्ति दूँगा, उदर से, गाई आके दूद्ध दे चाता, किसी को पता नहीं था, खाली कुरुपांडब का अध्मी का किसी को पता, जंगल था, तो उसी टाइम आके गुआला के मेरा गाई कहा गिया, तो गाई आके यहां पर दूद्ध देने लागा, और लेके बान के रखका, फिर करते होते हैं, तो सब एक एक करके महनति करने लागा, यहां पर हो सकती, सब आदमी को कम, अच्छा, पंडी जी, आप कब से हो यहां पर, पंडी जी, 1990 से है, और यहां पर भीड़ वगरा, भी तो पोचूर होता है, अभी भी हो रहा है, थोड़ा कुछ दिन, अभी तो जैस करेंगे कि जब भी आप कालका जी मंदीर आते हैं, तो बैक साइड से दो नमबर गेट से आए, और यह पंडी जी बताएंगे, यहां पर आएंगे, तो इनके भी दरशन कीजिए, इनकी भी कुछ सेवा होगी, और मातरानी आश्रवात देगी आपको, कहां से आना है पंडी जी इदर, यह दू नमबर गेट से, रामप्याव गेट से, तुलसी बाबा तारामाय का मंदिर, यह उनका सीब मंदिर का बगल में है, यह पीछे बैक साइड मैट्रो य के सेवा का भाव है, यह ब्ले पिल्ली सेवा करते हैं, को सेवा में होता है कि यह ब वहता है यहां का सेवा करろ क taught he मातरानी के बहुत अच्छा दरुए और आपको भी मातरानी पूरी आपकी अपना पूरी करें यहां पर और आपके आपको जा रहे हैं बहरो मंदिर बाबा की दरफ तो यह यह बैक साइड का रास्ता है अगर आप देख सकते हैं इसके बाद आप इस साइड पीछे से जाएंगे तो आप देखेंगे मैटरो भी दिखेगी आपको आप यहां से सीधा सीधा जाएंगे तो कुछ मीटर की दूरी पे बैरोगावा मंदीर है अभी अभी जा रहे हैं और आपको मेट बहुत मैटरोड सूचना देना चाहूंगा कि आपको कोरोना की गाइड देंज जुरूर फोलो करनी हैं मास्क लगाना है सैनेडाइस करना है लोगों से दूरी बना के रखनी है अगर आप यह करेंगे तो आपका भी भला है और सबका भला है आप कोरोना की बहुत अच्छा सजाए अच्छली आप लोग जानते होंगे जो कि 17 जनवरी को बहरो बाबाजी का जनम दिन मनाया जाता है तो उस उपलक्ष पे मंदिर बहुत प्यारा सजाया गया है आप वीडियो में देख सकते हैं इतना प्यारा मंदिर सजाया कि इनका जनम दिन रवी नुमान मंदिर भी है और माननेता है जब भी माता के दर्शन करें तो बहरो बाबा के दर्शन जरूर करने चाहिए तब ही दर्शन संपून माने जाते हैं प्राचीन बहरो बाबा मंदिर में कालकजी मंदिर की तरह नारियल और शराप का परसाद चड़ता है हम चाहेंगे क कि जब भी आप कालका जी मंदिर आएं तो बहरो बाबा मंदिर के दर्शन भी जरूर करें इस मंदिर में बहरो बाबा जी के साथ साथ आप और भी देवी देवताओं के दर्शन कर सकते हैं दन्यवाद दोस्तों हमारी वीडियो देखने के लिए अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो उसे लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दन्यवाद दोस्तों जैम आता दी